नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
बीएसएफ के जाबाजों ने Ranchi में दिखाए हैरत अंगेज कारनामे। आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत Limca book of world record में नाम दर्ज करा चुके सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के टेकनपुर के जाबाज बुलेट सवारों ने राजधानी Ranchi के कांके रोड स्थित न्यू पुलिस लाइन में हैरत अंगेज कारनामे दिखाए। इस मौके पर बतौर मुख्य अतिथि राज्यपाल रमेश बैस उपस्थित थे। जवानों के हैरत अंगेज कारनामों को देखकर वे भी मंत्रमुग्ध हो गए। बता दें, कार्यक्रम की शुरुआत टीम कप्तान निरीक्षक अवधेश कुमार सिंह ने बाइक पर पोल राइडिंग से किया। उन्होंने 16 फीट 5 इंच पोल पर खड़े होकर राज्यपाल को सलामी दी। मोटरसाइकिल सवार जवानों ने आग का गोला पार करने, चलती मोटरसाइकिल पर हिमालय की आकृति बनाने, शीर्षन करने, सेल्फी पोज, मछली की आकृति जैसे हैरत अंगेज कारनामे दिखाए। Jharkhand में 16 अप्रैल से मौसम में बदलाव दिख सकता है। 16 अप्रैल से 20 अप्रैल तक Jharkhand में मेघ गर्जन के साथ बारिश के आसार हैं। राज्य के पूर्वी, उत्तर पूर्वी, निकटवर्ती मध्य भाग में कहीं कहीं बादल के साथ मेघ गर्जन हो सकता है और इस दौरान बारिश की संभावना है। वज्रपात की भी आशंका व्यक्त की गई है। मौसम केंद्र की माने तो उत्तर पश्चिमी भागों में लू चल सकती है। इसके लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। पीएम मोदी ने बीमार पद्म भूषण कड़िया मुंडा से बात कर जाना कुशल क्षेम। पीएम नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को Ranchi के मेडिका अस्पताल में इलाजरत पद्म भूषण कड़िया मुंडा से फोन पर बात की। इस दौरान उनका कुशल क्षेम जाना और जल्द स्वस्थ होने की कामना की। इस बात की जानकारी कड़िया मुंडा के पुत्र जगन्नाथ मुंडा ने दी। बता दें कि निमोनिया होने पर बेहतर इलाज के लिए कड़िया मुंडा मेडिका अस्पताल में एडमिट हैं। फिलहाल स्थिति पहले से बेहतर बताई जा रही है। अवैध कोयला तस्करी में पुलिस को सफलता। Jharkhand की Ranchi पुलिस को अवैध कोयला तस्करी मामले में सफलता मिली है। Ranchi एसएसपी के निर्देश पर वाहन चेकिंग अभियान चलाकर पुलिस ने पिकअप वैन व ऑटो जब्त किया है। इसके साथ ही चौदह लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। बताया जा रहा है कि वाहनों में लदे अवैध कोयला को खलारी से चान्हो क्षेत्र में बेचने के लिए लाया जा रहा था। इसी दौरान ये पुलिस के हत्थे चढ़ गए। कोडरमा में 28 युवकों की गिरफ्तारी से आक्रोश। कोडरमा के जलवाबाद में रामनवमी जुलूस के दौरान हुए विवाद का मामला थमता नहीं दिख रहा है। इस विवाद के बाद विसर्जन जुलूस में एक आपत्तिजनक वीडियो बनाकर सोशल मीडिया में वायरल करने सहित अन्य आरोप में पुलिस ने बुधवार की रात से लेकर गुरुवार सुबह तक 28 युवकों को गिरफ्तार किया। इसी गिरफ्तारी के विरोध में महिलाएं आक्रोशित हो गई। महिलाओं ने पहले स्थानीय परिसदन में केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी से मुलाकात कर अपनी बात रखी। वहीं बाद में कोडरमा बाजार पहुंच पुलिस प्रशासन पर एकतरफा कार्रवाई का आरोप लगाते हुए दुकानों को बंद कराने का प्रयास किया।
लोहरदगा में हिंसक झड़प मामले की जांच के लिए एसआईटी गठित। लोहरदगा जिला के हिरही भोक्ता बगीचा इलाके में रामनवमी शोभा यात्रा के दौरान हिंसक झड़प मामले में निष्पक्ष जांच के लिए एसआईटी का गठन किया गया है। एसडीपीओ बीएन सिंह के नेतृत्व में गठित टीम इस मामले के हर पहलुओं की जांच करेगा। इस बात की जानकारी एसपी आर राम कुमार ने पत्रकारों को दिया। एसपी श्री राम कुमार ने कहा कि अब तक इस मामले में चौदह लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। वहीं अब तक कुल आठ लोगों की गिरफ्तारी की गई है। साथ ही कहा कि हिरही सहित विभिन्न गांवों में पर्याप्त मात्रा में पुलिस बल की तैनाती की गई है। पश्चिमी सिंहभूम में सड़क बना रही कंपनी के कर्मियों को पीएलएफआई ने पीटा। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले के अति नक्सल प्रभावित क्षेत्र बंदगांव में पीएलएफआई नक्सली संगठन ने पिछली रात जमकर उत्पात मचाया। एमएनई कंपनी के कर्मचारी के साथ जमकर मारपीट की, जिसमें कंपनी के मुंशी संजय तिवारी गंभीर रूप से घायल हो गए। उन्हें इलाज के लिए Ranchi रेफर कर दिया गया। जानकारी के मुताबिक मंगलवार की रात को पीएलएफआई का एक दस्ता एमएनईएस कंपनी पहुंचकर कंपनी में मौजूद 15 से 20 लोगों के साथ मारपीट की एवं लाठी डंडे से उन लोगों को पीटा था। जेईई परीक्षा 28 अगस्त को होगी। जेईई एडवांस 2022 परीक्षाओं की तारीखों में बदलाव किया गया है। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बॉम्बे 28 अगस्त को जेईई एडवांस 2022 आयोजित करेगा, जो पहले 3 जुलाई को आयोजित होने वाला था। जेईई एडवांस 2022 के लिए आवेदन प्रक्रिया 7 से 11 अगस्त 2022 तक आयोजित की जाएगी। आवेदन शुल्क का भुगतान करने की तिथि 12 अगस्त है। जो उम्मीदवार जेईई एडवांस के लिए उपस्थित होंगे वे 23 से 28 अगस्त 2022 तक अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। होमगार्ड के चयन से संबंधित मेधा सूची जारी। Ranchi जिला में होमगार्ड के चयन से संबंधित मेधा सूची Ranchi जिला की वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। उम्मीदवार Ranchi dot nic dot in पर मेधा सूची देख सकते हैं। जिला की वेबसाइट पर मेधा सूची अपलोड किए जाने की तिथि से दावा आपत्ति के लिए एक सप्ताह का समय है। जिन उम्मीदवारों को किसी तरह की दावा आपत्ति हो वह एक सप्ताह के भीतर आवेदन दे सकते हैं। संबंधित उम्मीदवार अपर जिला दंडाधिकारी Ranchi के कार्यालय में रखे पेटी में भी अपना दावा आपत्ति दे सकते हैं। शनिवार से Ranchi में कुश्ती। राजधानी Ranchi के होटवार के शहीद गणपत राय इंडोर स्टेडियम एक बार देश के युवा व सीनियर पहलवानों से गुलजार होगा। कोरोना काल के बाद राजधानी खेलमय हो रही है। इसकी शुरुआत 15 अप्रैल को जूनियर नेशनल कुश्ती प्रतियोगिता से होगी। इसके बाद फेडरेशन कप कुश्ती प्रतियोगिता में देश के सीनियर महिला व पुरुष पहलवान दाव पेच दिखाएंगे। बता दें 15 से 19 अप्रैल तक चलने वाली प्रतियोगिता के लिए पूरी तैयारियां कर ली गई है।
Jharkhand में एनडीआरएफ आत्मनिर्भर नहीं। राज्य में डोभा तालाब में डूबने का मामला हो या छोटे बड़े प्राकृतिक या खदान हादसा हो, अब भी Jharkhand राष्ट्रीय आपदा मोचन बल एनडीआरएफ के भरोसे ही रेस्क्यू अभियान चलता है। राज्य का अपना राज्य आपदा मोचन बल अब तक न तो सशक्त बन सका है और न ही आत्मनिर्भर हो सका है। हालाँकि पिछले दो साल से एनडीआरएफ को सशक्त बनाने के लिए राज्य सरकार प्रयासरत है। राज्य में एनडीआरएफ में सुरक्षा बल के 132 पद सृजित हैं। सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारियों के 660 पदों के लिए बहाली। राज्य में संचालित हेल्थ एंड वेलनेस सेंटरों में 660 सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारियों की नियुक्ति अनुबंध पर होगी। इनमें अनारक्षित कोटि के एक सौ चौरानवे, आर्थिक रूप से कमजोर श्रेणी के पैंसठ, अनुसूचित जनजाति के 133, अनुसूचित जाति के एक सौ उनहत्तर, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के छियालीस तथा पिछड़ा वर्ग के तिरपन पद शामिल हैं। इन पदों पर नियुक्ति नामकुम स्थित इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ में संचालित होने वाली छह माह के ब्रिज कोर्स पूरा करने के बाद होगी। शनिवार से 21 जिलों में नामांकन शुरू। Jharkhand में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने का समय आ गया है। पहले चरण के तहत 21 जिलों में बहत्तर प्रखंडों में विभिन्न पदों के लिए चुनाव की सूचना शनिवार को जारी होगी। निर्वाची पदाधिकारियों द्वारा सूचना जारी होते ही नामांकन शुरू हो जाएगा। इस चरण में एक हज़ार एक सौ सत्ताईस ग्राम पंचायतों में चुनाव होना है। Hemant सोरेन के लिए चुनौती बने चार नेता। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के नेतृत्व में Jharkhand की राजनीति इस समय चार नेताओं के इर्द गिर्द घूम रही है। इन राजनीतिक चेहरों में तीन झामुमो से संबंध रखते हैं, एक चेहरा झामुमो से अलग हो चुका है, जबकि एक चेहरा Hemant सोरेन की सरकार को समर्थन दे रही कांग्रेस से संबंधित है। इस चार नेताओं ने इस समय मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की नींद हराम कर रखी है। Hemant सोरेन के अपने मुख्य विपक्षी दल भाजपा से अभी उतनी चुनौती नहीं मिल रही जितनी चुनौती उन्हें अपने लोग ही दे रहे हैं। देवघर रोपवे जांच पूरी होने तक रोपवे नहीं होगा रिपेयर। Jharkhand के देवघर के त्रिकूट पर्वत पर रोपवे दुर्घटना के बाद जांच पूरी होने तक दुर्घटना स्थल पर किसी भी तरह का कोई कार्य नहीं होगा। जो भी साक्ष्य जिस हालात में पड़े हैं उनमें कोई छेड़छाड़ नहीं करना है। न कोई रिपेयर होगा, न मेंटेनेंस। रोपवे का परिचालन भी नहीं होगा। दुर्घटनाग्रस्त रोपवे जिस हालत में पड़ा है अगले आदेश तक उसी हालत में रखने संबंधित आदेश जारी हो गया है। यह आदेश Jharkhand tourism development corporation limited के प्रबंध निदेशक ने कोलकाता की ropeway company Damodar ropeways and infrastructure limited के महाप्रबंधक को दिया है।
Hemant सरकार ने बिजली आपूर्ति सुनिश्चित करने का दिया निर्देश। Jharkhand में भीषण गर्मी के कारण बिजली की मांग बढ़ गई है। बिजली की मांग और आपूर्ति में संतुलन बनाए रखने के लिए ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव एवं Jharkhand ऊर्जा विकास निगम के अध्यक्ष अविनाश कुमार ने अधिकारियों को निर्देश दिया है। उन्होंने राज्य में बिजली आपूर्ति सामान्य बनाए रखने का निर्देश दिया है। स्पष्ट कहा है कि ग्रामीण क्षेत्र हो या शहरी, दोनों इलाकों में सामान्य रूप से निर्बाध बिजली आपूर्ति सुनिश्चित करें। कार्यपालक अभियंताओं से उनके क्षेत्र में बिजली आपूर्ति का हाल लिया और उन्हें बिजली की मांग का सही आकलन करने मुख्यालय को अवगत कराने का भी निर्देश दिया है। चौक चौराहों पर लेफ्ट फ्री नियम तोड़ा तो लगेगा जुर्माना। Ranchi के चौक चौराहों को जाम मुक्त करने के लिए परिवहन विभाग ने लेफ्ट टर्न फ्री पर काम करना शुरू कर दिया है। लेफ्ट फ्री नियम को तीन बार तोड़ने पर पाँच सौ से एक हज़ार रुपये तक जुर्माना लगाया जाएगा। तीन बार नियम तोड़ने वालों का डीएल तीन माह के लिए निलंबित कर दिया जाएगा। बता दें कि Ranchi के आधा दर्जन चौक चौराहों को लेफ्ट फ्री किया जा रहा है। हजारीबाग में महुआ चुनने गए पति पत्नी को हाथी ने मार डाला। हजारीबाग के चलकुसा प्रखंड की खरगू पंचायत के बेडमक्की में हाथी के हमले में पति पत्नी की मौत हो गई। मृतकों में भीखलाल पंडित और उनकी पत्नी शांति देवी शामिल हैं। बताया जाता है कि दोनों गुरुवार सुबह महुआ चुनने के लिए जंगल की ओर गए थे। इसी दौरान हाथी ने उन पर हमला कर दिया। इस हमले में भीखलाल की मौत मौके पर ही हो गई, जबकि शांति देवी को गंभीर चोट आई। Jharkhand में चौथी लहर की दस्तक, दो मरीज मिले। देश के पाँच राज्यों में कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर केंद्र ने जहाँ चिंता जाहिर करते हुए निगरानी बढ़ाने का निर्देश दिया है, वहीं राज्य के सबसे बड़े अस्पताल Ranchi के रिम्स के ट्रामा सेंटर में भी दो माह बाद कोरोना के भर्ती मरीजों की संख्या दो हो गई है। रिम्स के critical care incharge professor doctor Pradeep Kumar Bhattacharya ने कहा कि लगभग दो माह बाद ट्रामा सेंटर में दो मरीज भर्ती हुए। दोनों मरीज ऑक्सीजन पर हैं, लेकिन स्थिति ठीक है। स्कूलों की समय सारणी बदलने का स्वागत। पासवा अध्यक्ष आलोक कुमार दुबे ने Jharkhand में भीषण गर्मी को देखते हुए स्कूलों के समय सारणी में बदलाव के निर्णय का स्वागत किया है। पासवा अध्यक्ष ने कहा, संगठन के अनुरोध पर विद्यालय संचालन की समय सीमा सुबह छह से बारह बजे तक कर अभिभावकों एवं बच्चों को राहत देने का फैसला सरकार ने लिया। इसके लिए लाखों अभिभावकों एवं बच्चों की ओर से मुख्यमंत्री, शिक्षा मंत्री एवं वित्त मंत्री को पासवा विशेष रूप से धन्यवाद देती है। बंगाल से हजारीबाग पहुँची महिला को जबरन देह व्यापार में लगाया। हजारीबाग कोरा की पुलिस ने देह व्यापार कारोबार संचालित करने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। सेक्स रैकेट के आरोप में पुलिस ने महिला सहित ओकनी मोहल्ला के मुन्ना साव को गिरफ्तार किया है। दोनों पर आरोप है कि बंगाल की महिला को बुलाकर यहां जबरन देह व्यापार कराने का दबाव बना रहा था। गिरफ्तार दोनों आरोपियों को पुलिस जेल भेज दिया है।
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती। Jharkhand के लोहरदगा जिले में अनुसूचित जाति जनजाति पदाधिकारी कर्मचारी संघ एवं अंबेडकर विचार परिषद के तत्वाधान में भारत रत्न बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 131वीं जयंती समारोह का आयोजन समाहरणालय मैदान में किया गया। Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव समेत अन्य गणमान्य मौके पर मौजूद थे। इस दौरान उन्हें याद किया गया और उनकी आदमकद प्रतिमा स्थापित करने की मांग की गई। टैक्स नहीं देने वालों में पुलिस के भी वाहन। Ranchi में बिना रोड टैक्स दिए वर्षों से चल रहे हजारों वाहनों के खिलाफ जिला परिवहन कार्यालय कार्रवाई की तैयारी में है। खासकर व्यावसायिक वाहनों पर करोड़ों का बकाया है। वित्तीय वर्ष इक्कीस बाईस समाप्त होने के बाद भी वाहनों का टैक्स जमा नहीं हुआ है। वैसे सभी कमर्शियल वाहनों की सूची तैयार की जा रही है, जिसके तहत 500 मैक्सी कैब को नोटिस जारी किया है। चार दिन बंद रहेंगे बैंक। सभी सरकारी और प्राइवेट बैंक गुरुवार से चार दिनों तक बंद रहने वाले हैं। इन चार दिनों में अंबेडकर जयंती, बिहू और बैसाखी त्यौहार के चलते बैंक की छुट्टियाँ हैं, जिसके कारण ज़्यादातर राज्यों में गुरुवार 14 अप्रैल से लेकर 17 अप्रैल तक तमाम बैंक बंद रहेंगे। हालाँकि कुछ राज्यों में चार दिनों के बदले दो या तीन दिन ही बैंक बंद होंगे। आरबीआई कैलेंडर के मुताबिक जिन राज्यों में बिहू और बैसाखी त्यौहार मनाए जाते हैं, सिर्फ वही बैंक बंद रहेंगे। Jharkhand सरकार गरीबों को मुफ्त देगी तीन डिसमिल जमीन। Jharkhand के ग्रामीण क्षेत्र में भूमिहीनों को प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ उपलब्ध कराने के लिए उन्हें जमीन देने के प्रस्ताव को Jharkhand सरकार ने अंगीकृत कर लिया है। केंद्रीय आवास एवं शहरी विकास मंत्रालय ने इस संबंध में सभी राज्यों को अपनी अनुशंसा भेजी थी। इसके तहत स्थानीय निवासियों को तीन डिसमिल तक जमीन सरकार उपलब्ध कराएगी। बता दें, शहरी क्षेत्र के स्लम एरिया में पहले से ही आवास मुहैया कराने का प्रावधान लागू है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.